अरे ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, खाना जहां भी मिल जाए खाना चाहिए। ओहो, ये पानी क्या है तुम्हारी कहानी? वेल, तुम्हें लग रहा है कि sir have you gone crazy, आपको हो क्या गया, आप कर क्या रहे हो? वो क्या है कि एक्चुअली ना मैंने बहुत ही बेसुरे गाने की शुरुआत की है और इस बेसुरे गाने की प्रैक्टिस को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ थोड़ा पानी पी करके। ओहो क्या बात है। तो ये क्या है ना कि पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, ठीक है, मेरे जैसा तो बिल्कुल भी नहीं है। क्यों क्या है बच्चे, पानी के साथ में मजाक कर रहा हूँ, मस्ती कर रहा हूँ, वो क्या है काफी बोर हो रहा था, तो बोर हो रहा था तो मैंने सोचा कुछ क्रेजी कर लेते हैं, आज कुछ तूफानी करते हैं। तो तूफानी करने के लिए थम्स अप तो मुझे मिली नहीं, तो मैंने कहा चलो पानी पी के तूफानी करते हैं। आ वेल आपको ओहो अरे आज क्या करने वाले हैं हम, ये क्या है भाई, ये क्या लिखा हुआ है, W A T R water. ओहो अरे मैं तो भूल ही गया कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं। आज हम करने वाले हैं पानी की कहानी, यानी पानी की नानी की कहानी सुनेंगे। मतलब आज पानी की बात करेंगे भाई। पानी जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा बढ़िया है, बड़ा मजेदार है। और पानी की कहानी में ये बात तो भूल गया कि कैसे हो तुम लोग, क्या हाल चाल भाई, सब बढ़िया चल रहा है कि नहीं चल रहा है? वापस से स्वागत है आपका कहां पे, पानी की दुनिया में नहीं लेकिन पीडब्ल्यू की दुनिया में, यानी आपके अपने अमेजिंग प्यारे प्यारे प्लेटफॉर्म पीडब्ल्यू पे। और मैं कौन हूं भाई, मैं आपका वही इंसान जो हर बार आपको आता है, कभी पानी पिलाता है, कभी पकाता है, कभी बहुत सारी बातें सुनाता है। भाई आपके अपने कुणाल सर, कुणाल सर कह लीजिए या फिर आपके अपने मेंटोर कह लीजिए, आपके अपने फ्रेंड कह लीजिए। आज क्या है कि यार पानी से याद आया कि भैया पानी की अपनी कहानी और इस कहानी की मैं बात करने वाला हूं आज। आज बहुत सारी बातों की बात करेंगे, आज हम लहरों में घूमेंगे और पानी की अलग अलग आंगन की छांव में भी जाएंगे, है ना। तो देखो अभी राइमिंग बन रही है, धीरे धीरे आता रहेगा। मैंने बताया ना, मैं बहुत सारी आ, ऐसी चीजें कर देता हूं कभी कभी, जब क्या होता है भैया दिमाग हो जाता है एकदम क्रेजी, ठीक है। तो अभी क्या है, क्रेजी अंदाज में बात करते हैं। जैसे मेरी मेरे आज की बात कुणाल सर के साथ, तो आज की बात कुणाल सर के साथ मेरे पीछे बहुत सारी हवाएं, मेरे पीछे लहरें उठ रही हैं, लहरें समझ रहे हो तुम, एकदम मजेदार वाली लहरें, ये समुंदर की लहरें, ये बारिश का पानी, इनकी अपनी ही कहानी। आहा क्या बात है। चलो तो भैया ये देखो जो लहरें हैं ना हमारी, इनके पीछे का एक राज है, इनके पीछे का एक बहुत ही खुफिया राज है बच्चों, जो आज हम पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे वेव्स के बारे में, टाइड्स के बारे में, ओशन के अंदर उठने वाली इन लहरों के बारे में, इन करंट्स के बारे में। बहुत सारा है यार स्टॉक में, सारा का सारा अभी बता दूंगा तो मजा नहीं, लाइफ कैसे आएगा। तो पहले तो जल्दी से एक बार अटेंडेंस लगा दो भाई कमेंट सेक्शन के अंदर। प्यारे प्यारे बच्चे आ जाओ यार कमेंट सेक्शन के अंदर। लास्ट वाली क्लास में बहुत कम बच्चे दिखे हो मेरे को। बेटा मुझे समझ में आ रहा है कि तुम लोग को भी पानी चाहिए, लेकिन पानी के साथ साथ सर आपको चॉकलेट्स भी देंगे, लेकिन क्या करना पड़ेगा उसके लिए सर के साथ चलना पड़ेगा इस पानी की दुनिया की राइड पे। कैसे? बहुत सिंपल है, अपने डिवाइस को करिए फुल स्क्रीन, यानी कि जिस भी डिवाइस पर आप व्यू कर रहे हैं नोटिफिकेशंस को करिए ऑफ। कौन से नोटिफिकेशंस? पबजी और सब्जी दोनों के नोटिफिकेशंस करिए ऑफ, यानी डिस्ट्रैक्शंस भगाइए दूर। और चलिए शुरू करते हैं पानी के ऊपर एक अमेजिंग सी कहानी। यो तो भैया आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे वाटर साइकिल। वाटर साइकिल का मतलब ये नहीं कि पानी साइकिल चलाएगा, ना ना ना, वाटर साइकिल का मतलब कुछ और है। वेव्स, ओहो मजेदार वेव्स पढ़ेंगे। वेव्स या डांस की वेव्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं, या नॉर्मल वेव्स की बात कर रहा हूं। टाइड्स की बात करेंगे, सुनामी की बात करेंगे। सुनामी मतलब बहुत ऊंची ऊंची वेव्स की बात करेंगे, खतरनाक वाली वेव्स की बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर हम बात करें बेटा पानी क्या है, पानी बहुत सिंपल, चलो मैं प्रैक्टिकल दिखा ही देता हूं। अब प्रैक्टिकल के नाम पे ऐसा नहीं है पानी पीने लगूंगा यहाँ पे। पानी एक कलरलेस लिक्विड है, जिस बॉटल में जाता है उसके जैसा हो जाता है, है ना, जिस भी वेसल में रखा जाता है उसी का शेप ये एक्वायर कर लेता है। बहुत ही सिंपल, बड़ा अडेप्टेबल आदमी, बड़ा घुलना मिलना पसंद है इसको, यानी जहां बैठाइए वहां बैठ जाएगा, जहां खड़ा करिए वहां खड़ा हो जाएगा। पानी बहुत मिलनसार इंसान है, बहुत मेल जोल से रहता है भाई पानी, ठीक है। तो हमारा जो पानी है बच्चे, मस्त एकदम जो है जबरदस्त अपना बढ़िया कलरलेस लिक्विड है। हमारे शरीर के अंदर भी बहुत सारा बच्चे जो पोर्शन है किससे बना हुआ है, मस्त एकदम पानी पानी। तो अपने वाटर के अंदर जो मतलब अपने बॉडी है उसके अंदर भी बहुत सारा वाटर प्रेजेंट है। और इस पूरी धरती पे बच्चों मैक्सिमम जो कोई प्रेजेंट है वो क्या है बेटा, पानी ही है, ठीक है। तो इस पानी को मैं काम करता हूं, साइड में रख देता हूं। ये कलरलेस लिक्विड बेटा, इस लिक्विड में बहुत ताकत है भाई, जितनी ताकत आपके उसमें भी नहीं मिलने वाली भाई जो आपको विंग्स देती है। ऐसा कहती है कि आपको विंग्स देगी, लेकिन इससे ज्यादा विंग्स नहीं दे सकता कोई। पानी लाइफ देता है यार, जिंदगी देता है, जीवन देता है कि नहीं। जीने के हैं चार दिन, बाकी हैं बेकार दिन, पानी कोई आए और मेरे को पिला जाए, है ना। इस अगेन एक बहुत ही बेकार से गाने के बाद आगे चलते हैं हम लोग। तो water is a colourless liquid which constitutes major part of the earth. मान लीजिए 71% जो भाई जो हमारा, ओहो ये तो वापस आ गया, 71% वापस आते हैं। मैंने क्या है ना कि पेन बाबा को चूज नहीं किया था तो पेन हमारा थोड़ा नाराज हो जाता है कभी कभी। हाँ जी भैया, तो 70% ऑफ अर्थ जो है दैट कंसिस्ट ऑफ वाटर, इसको हम ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। नीला प्लैनेट क्यों कहते हैं भैया, ऐसा क्या है इसमें जिसको नीला प्लैनेट कहा जाता है? क्योंकि भैया काफी गीला प्लैनेट भी है, यानी इसमें बहुत सारा पानी अवेलेबल है। और इनफैक्ट आपकी बॉडी में भी बच्चों बहुत सारा पानी अवेलेबल है, है ना। चलिए आगे बात करें थोड़ी सी मजेदार बातें। तो आगे बात यह है कि जो पानी है बच्चों, ये एक प्रोसेस के थ्रू रिचार्ज होता रहता है। अब इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को हम कहते हैं वाटर साइकिल। बेटा शब्दों में क्या रखा है, भावनाओं को समझो। देखो क्या होता है, बहुत सिंपल सी बात है। आपने इवापोरेशन और कंडेंसेशन का प्रोसेस अपने Science में पढ़ा है। इवापोरेशन क्या होता है? जब किसी चीज का टेम्परेचर बढ़ता है, खासकर लिक्विड का टेम्परेचर क्या हो रहा है बच्चों, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। एक स्टेट ऐसा आएगा कि वाटर वेपर बन के वो ऊपर उड़ना शुरू हो जाएगा। फिर जब वो ठंडा होगा बच्चे तो क्या होगा, थोड़ा सा कंडेंस होगा, सॉलिडिफाई होगा। अब ऐसे ही होता है हमारा पानी। पानी में क्या है, धूप की रोशनी पड़ रही है, हमारे रिवर्स हैं, लेक्स हैं, इनमें मस्त धूप की रोशनी पड़ रही है ना।
क्या होगा बच्चों, जब रोशनी पड़ेगी तब ये वाटर वेपर बन के ऊपर की तरफ उठेंगे। जब ये थोड़े ठंडे होंगे, कंडेंस होंगे, तो दे विल फॉर्म क्लाउड्स, यानी कि बादल। अब बादल के टाइम पे भी, एक बादल के पास भी एक ऐसी सिचुएशन आएगी जब वो बहुत ज्यादा पानी अपने अंदर नहीं रख पाएगा, यानी इन वाटर वेपर्स को नहीं रख पाएगा, है ना। तो बच्चों क्या होता जाएगा उस केसेस में, आपको बारिश देखने को मिलती है और बारिश का पानी क्या होगा, वापस से इन नदियों के अंदर आ जाएगा, फिर ये पानी इवापोरेट होगा, फिर बादल बनेंगे, फिर बारिश होगी। ये साइकिल जो है बेटा आपकी चलती रहती है, रिपीट होता रहता है प्रोसेस, और इसी प्रोसेस को हम कहते हैं वाटर साइकिल, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस जिससे वाटर अपना कंटिन्यूअसली फॉर्म चेंज करता रहता है, रिपीट होता रहता है और रिचार्ज होता रहता है। तो बहुत सारा बारिश का पानी ऐसा भी होता है कि बच्चे जमीन के अंदर चला जाता है, तब इसको हम किस नाम से जानते हैं, हम इसको कहते हैं ग्राउंड वाटर, है ना। यानी ट्यूबवेल से जो आप पानी निकालते हो, जो कुएं से पानी निकालते हो, जो हैंडपंप से पानी निकालते हो, वो कौन सा पानी है? वो वही पानी है बच्चे जो बारिश के टाइम पे जमीन पे गिरा, जमीन के लेयर्स के थ्रू नीचे चला गया, सॉइल्स के लेयर के थ्रू, और नीचे जाके इकट्ठा हो गया, यानी कि कलेक्ट हो गया, राइट। फिर उसको आप बहुत सारे फॉर्म से जो है बच्चे आप बाहर निकाल सकते हैं, ट्यूबवेल का यूज करके, हैंडपंप का यूज करके, है ना, मल्टीपल तरीके से आप जमीन के अंदर का पानी भी बाहर निकाल के यूज कर सकते हो। चलिए डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें बच्चों तो थ्री फोर्थ भाई अर्थ का सरफेस है that is covered with water. बहुत सिंपल है भाई, भाई अर्थ का थ्री फोर्थ सरफेस जो है बच्चे वाटर से कवर है, पानी से कवर है, और ये पानी अलग अलग तरीके का मिलता है, यानी बहुत सारा पानी सीज एंड ओशंस में है। हालांकि उस पानी का हम ज्यादा यूज नहीं कर पाते क्योंकि वो काफी सॉल्टी पानी है, खारा पानी है, है ना। अब खारा पानी तो तुम पी नहीं सकते, तुम पिया ही नहीं जाएगा। हम क्या यूज करते हैं बच्चों, जो फ्रेश वाटर अवेलेबल है सीज के अंदर तो बिल्कुल भी नहीं, लेक्स के अंदर, रिवर्स के अंदर, पॉन्ड्स के अंदर, ये जो फ्रेश वाटर अवेलेबल है जिसको आप पीने के लिए यूज कर सकते हैं, इसको हम लोग बच्चे अपने यूजेज करते हैं, ठीक है। अब अगर हम वाटर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें कि वाटर किस तरीके से मिलता है, कौन कौन टाइप से मिलता है, ये छोटा सा प्यारा सा आपका एनसीईआरटी का ही टेबल है बच्चों। ओशियंस में हम बात करें 97.3% जो वाटर है बेटा वो हमको ओशियंस में ही मिलता है, यानी सॉल्टी वाटर है, सलाइन वाटर। सलाइन का मतलब होता है सॉल्टी, नमकीन पानी, ठीक है भैया। तो नमकीन पानी पीने का मन हो तो आप जो है समुद्र का पानी पी सकते हैं, अदरवाइज ये पानी पीने लायक नहीं होता, है ना। फिर आइस कैप्स, आइस कैप मतलब ग्लेशियर्स वगैरह के अंदर, ग्लेशियर फ्रोजन फॉर्म में, जमे हुए फॉर्म में जो पानी है कितना परसेंट है, जीरो पॉइंट, अ, ऑलमोस्ट टू परसेंट, ठीक है। ग्राउंड वाटर यानी जमीन के नीचे जो पानी मिलता है वो कितना है, point six eight percent. Fresh water lakes यानी लेक्स, अ, जो ताल होते हैं ना, उसमें भी पानी अवेलेबल है। कितना पानी अवेलेबल है फ्रेश वाटर के फॉर्म में लेक्स में, 0.009%। सीज के अंदर जो लेक्स बनते हैं, सॉल्ट लेक्स बनते हैं, उसमें भी कितना है, 0.009%। एटमॉस्फेयर में अलग-अलग फॉर्मेट में, वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्मेट में, वेपर्स के फॉर्म में जो पानी सस्पेंड होता है वो कितना है बच्चों, 0.0019% और रिवर्स के अंदर जो है भाई 0.001% पानी आपका अवेलेबल है, राइट। तो बेसिकली जो ओशियंस के अंदर एक कहलाता है सलाइन वाटर, और बाकी जितने रिसोर्सेज हैं आपके कहलाते हैं fresh water resources. Fresh water resources यानी वो पानी जिसका आप कंजम्पशन नॉर्मल कामों के लिए कर सकते हैं, ठीक है। आपके नॉर्मल काम क्या होते हैं, आप नहाते हो, कपड़े धोते हो, ठीक है, बहुत सारा खाना पीना बनाते हो। अब खाना तो समुद्र के पानी में तो बना नहीं सकते कि मत्स्य समुद्र से मछली पकड़ी, वहीं का पानी लिया और बना डाला, ऐसा थोड़ी है भाई, मछली के साथ नाइंसाफी है तो, है ना, बहुत ही नाइंसाफी है रे। मछली कहेगी हे हमारा पानी तो दूसरा यूज कर लेता, हमको ही पकड़ा, हमारे ही पानी से हमको बना रहे हो, बहुत गंदी बात है, है ना। तो भैया ऐसा नहीं करना, मछली काट भी सकती है पलट के, कांटा ऐसे टंग खटक खटक ऐसे मार सकती है मस्त, कांटा चुभ गया ना तो कांटा लगा हो जाएगा फिर, ठीक है, समझे। तो भैया मछली को है, मछली को पकड़ के उसी सी के पानी से मछली मत पकाइए, ठीक। <laughs> तो बहुत सिंपल है। तो भाई जो हमारे फ्रेश वाटर लेक्स होते हैं, जो फ्रेश वाटर सोर्सेज हैं, वो यूजेबल होते हैं। वहाँ का जो पानी होता है बच्चों, मल्टीपल पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि हम इतने नालायक लोग हैं ना, जिसको कहते हैं ह्यूमन पॉपुलेशन से नालायक कुछ नहीं है। हमने क्या किया है, जो हमारे फ्रेश वाटर सोर्सेस तो उनको गंदा कर डाला है, बहुत ज्यादा गंदा कर दिया, वाटर पोल्यूशन मचा दिया उसमें, ठीक है। मतलब जो आप देख रहे हो, जैसे दिल्ली में, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ मेरा खुद का एक्सपीरियंस कि भाई दिल्ली में जब मैं वो मेट्रो ब्रिज क्रॉस करता हूँ ना भाई, क्या खतरनाक स्मेल आती है। उसको कहते हैं यमुना बैंक। दिल्ली में कभी आप आइएगा, मेट्रो से घूमिएगा तो यमुना बैंक करके एक स्टेशन आता है, ठीक है। अब वहां पे क्या होता है कि यमुना के ऊपर से मेट्रो जा रही होती है, बट वो लगता ही नहीं है कि आप नदी के ऊपर से पार कर रहे हो, क्योंकि इतनी फाउल स्मेल आती है उसमें से, इतनी गंदी स्मेल आती है, ऐसा लगता है कि नाले के ऊपर से मेट्रो जा रही है, बट वो नदी है, यमुना नदी है, पानी नहीं है उसमें, ठीक है, गंदा पानी है, एकदम स्मेल कर रहा है, गंदा स्मेल कर रहा है भाई। क्यों? क्योंकि वाटर पोल्यूटेड है। तो हमने बहुत सारे नदियों को तो भाई पल्यूट कर दिया है, गंदा कर दिया है, और वही हमारा सोर्स ऑफ वाटर है। मजे की बात तो ये है कि हम जिस डाल पे बैठे हैं पेड़ की, उसी को काटे जा रहे हैं। एक टाइम ऐसा आएगा कि बेटा बचेगा ही नहीं पानी, तो क्या करोगे भाई, है कि नहीं? तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, है कि नहीं भैया? चलिए आगे बात करते हैं। एक बड़े मजेदार फैक्ट बताऊं आपको, बहुत खतरनाक फैक्ट। आज ऐसे ऐसे फैक्ट लेके आया हूं, मजा ही आ जाएगा तुमको। बाद में कहोगे सर हमारी बुक में दिया है वाला फैक्ट, सर हमें बता रहे हो, हमें हमें हमारा उल्लू बना रहे हो, हैं? अच्छा ऐसा कुछ नहीं है, देखो फैक्ट बहुत बढ़िया है, बहुत मजेदार फैक्ट है। देखो सुनो, ध्यान से सुनो। 22 मार्च को हम मनाते हैं वर्ल्ड वाटर डे। अच्छा है, स्कूल में क्वेश्चन पूछ सकता है तुमसे, when do we celebrate the world water day, खटाक से लिख देना सर 22 मार्च को, मार्च 22 को, है ना। तो हम लोग यहाँ पे बताते हैं कि भैया वाटर को कंजर्व करना चाहिए, हम लोग पोस्टर बनाते हैं, मस्त पोस्टर बनाते हैं, सेव वाटर। लो मैं बना देता हूँ, कहाँ गया? अरे ब्लू कलर का पेन किधर है? हाँ भाई आपकी नजर किधर है? मेरा सुंदर पोस्टर इधर है। देखो हम लोग ऐसा बनाते हैं ना, ऐसे वाटर की ड्रॉप बना देते हैं, वाटर ही बन रहा है ना, तो वाटर की ड्रॉप बनाते हैं, फिर उस पर लिखते हैं सेव वाटर। हालांकि वो बात अलग है कि हम सेव नहीं करते वाटर को, लेकिन बना देते हैं पोस्टर, ऐसे लिखते हैं, मस्त बना दिया, और यहाँ पे लिखा हमने सेव वाटर, खूब मस्त कलर से सजा करके। हाँ, मेरे पास तो दो ही कलर हैं, तो ऐसे खूब मस्त सजा करके हम लोग स्लोगन लिखते हैं save water, water is life, जल है तो कल है, है ना। इस तरीके के खतरनाक स्लोगन लिख देते हैं। लेकिन क्या हम खुद वाटर कंजर्व करते हैं? बेटा हम नहीं करते। Answer is very no, simple simple, है ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल हम बात कर लें, हम लोग जब वॉश बेसिन में हाथ धोने जाते हैं, मुंह धोने जाते हैं, हमें बड़ा मजा आता है ऐसे टैप खोल के। बच्चे, मैंने देखा है बच्चे, हम भी करते थे, फॉर श्योर करते थे। अब थोड़ा समझ में आ गया कि ऐसा काम नहीं करने चाहिए, नहीं तो बच्चे क्या करते हैं, ऐसे टैप खोल के खड़े हो जाते हैं, पानी देखते हैं, वाह क्या बह रहा है, बहुत बढ़िया, आह मजा आ रहा है, लहर रहा है, लहर रहा है, पानी एकदम लहर रहा है, बढ़िया, आहा क्या बात है यार, हम्म, वाह मजा आ रहा है। जब तक मम्मी की फ्लाइंग स्लीपर नहीं आती ना, तुम लोग ये काम करते रहे, तो ये फैक्ट है बेटा। लेकिन समझ के देखो, हालांकि तुम छोटे हो, समझ रहा हूं कि तुम्हारा माइंड ऐसे ही चल रहा है, तुम्हें मजा आ रहा है उसको पानी को देख करके, लेकिन मजे की बात तो ये है कि बेटा पानी बर्बाद हो रहा है, वेस्ट हो रहा है, है ना। और जब तक मम्मी की फ्लाइंग स्लीपर नहीं आती तुम्हें समझ ही नहीं आता कि भाई पानी वेस्ट हो रहा है। फिर मम्मी दिखती ही तुम्हें मतलब फ्लाइंग स्लीपर आती, तुम तुरंत नल बंद करके भागते हो। तो बेटा ऐसे काम जो है ना हमें नहीं करने होते, ठीक है। तो ऐसे काम आपको नहीं करने होते, इससे क्या होता है, आप खुद को भी बचा पाएंगे और पानी को भी। तो सावधान रहें, सतर्क रहें, खुद को बचाएं और पानी बचाएं, बहुत जरूरी है, ठीक है। तो छोटे-छोटे एफर्ट्स बच्चे हमारे लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होते हैं, हमेशा बहुत बढ़िया होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चे ओशन में पानी के सर्कुलेशन की। तो देखिए भैया, ओशन एक बहुत बड़ा पानी का सोर्स है, बहुत वास्ट पानी का सोर्स है। तो बच्चे उसमें जो पानी होता है ना वो अलग-अलग तरीके से मूव करता है, है ना। एक हमारी वेव्स होती हैं जो बड़ी-बड़ी लहरें होती हैं, जो बच्चे हमारे अगर कोई कोस्टल एरिया से बिलोंग करता है, if anyone is joining from the coastal area, तो उनको बहुत अच्छे से पता है कि शाम के टाइम अगर वो समुद्र के पास जाएं या दोपहर में भी जाएं तो समुद्र की लहरें, बड़ी-बड़ी लहरें जो ऐसे आती हैं, जूं ऐसे करके आई लहरें और खतरनाक तरीके से आपके ऊपर आ गई, है ना। तो इस तरीके की चीजें आपको बड़ी देखने को मिलती हैं। तो बच्चे हमारे पास वेव्स होती हैं, प्लस ओशन करंट होता है, पानी कभी गम-, गर्म होता है, पानी कभी ठंडा होता है। और सुनामी का मतलब है भैया बहुत लार्ज वेव। कभी-कभी क्या होता है कि जब अंडर वाटर अर्थक्वेक आता है, समुद्र के अंदर जब आपको अंडर वाटर अर्थक्वेक देखने को मिलता है, तो पानी की जो वेव्स है ना बच्चे बड़ी हाइट पे जाती हैं, बड़ी खतरनाक हाइट पे जाती हैं, तो वो होती है अपनी सुनामी वेव्स, ठीक है। अभी हम लोग तीनों के बारे में पढ़ेंगे पार्ट बाय पार्ट करके, बहुत मजा आएगा, सही बता रहा हूं, ठीक है। चलिए, तो कुछ ऐसी होती है हमारी वेव्स, देख रहे हो तुम, स्टाइल ही अलग है, स्वैग अलग है भाई इनका। चलिए देखो, जब वाटर जो है बच्चे, जब सरफेस पे जो वाटर होता है ओशन के, it rises and falls alternatively, that is called waves. For example, Neela pen कहाँ है मेरा, नीला नीला पेन, हाँ ठीक है। तो बच्चे क्या है कि ये हमारा मान के चलो, दिख रहा है ना तुम्हें, ये मान के चलो हमारा ओशन का सरफेस है, ठीक है, ये हमारा ओशन का सरफेस है। अब क्या हो रहा है, पानी जो है ऑल्टरनेटिवली ऊपर उठ रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, फिर ऊपर उठ रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, फिर ऊपर उठ रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, फिर ऊपर उठ रहा है, फिर नीचे गिर रहा है। तो ये जो पैटर्न फॉर्म होता है ना बच्चे, इसको हम कहते हैं वेव्स। क्या कहते हैं बेटा? वेव्स कहते हैं कि ऑल्टरनेटिवली ऊपर जा रहा है, फिर नीचे जा रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे जा रहा है। तो मस्त ये वाला जो पैटर्न फॉर्म होता है बच्चे, क्या कहलाता है आपका? वेव्स। कुछ इस तरीके से, it will move up, it will come down, it will move up, it will come down, ठीक है।
अब किसी जब स्टॉर्म आ जाती है, यानी बहुत तेज आंधी चल रही हो, मान के चलो बहुत खतरनाक आंधी तूफान आ रहा है कोस्टल एरिया में, तब क्या होगा, ये जो विंड्स जो कि बहुत हाई स्पीड पे ब्लो कर रही होती हैं बच्चे, ये ह्यूज वेव्स फॉर्म करती हैं। अब बहुत सिंपल सी बात है, मान लो कि मैं दौड़ रहा हूं, ठीक है, मस्त दौड़ रहा हूं, ऐसे दौड़ रहा हूं और मेरे पीछे कुत्ता पड़ जाए तो मैं और तेज दौड़ूंगा, बहुत तेज दौड़ूंगा, है कि नहीं? बहुत नॉर्मल सी बात है कि भाई मैं आराम से दौड़ रहा हूं, सुबह जॉगिंग कर रहा हूं, मेरे पीछे डॉगी पड़ गया। अब डॉगी मेरे पीछे भागेगा तो बेटा मेरे को डॉगी से तेज भागना होगा ना, नहीं तो मुझे पकड़ लेगा वो, बहुत नॉर्मल है। तो क्या हो रहा है कि भैया डॉगी ने जो एक्शन किया मेरे पीछे भागने का, उसके चलते मेरा स्पीड और ज्यादा बढ़ गया। अभी क्या हो रहा है, जब विंड्स यहाँ पे मूव कर रहे हैं बच्चों, तो यहाँ पे जो विंड्स का इंपैक्ट है वो किस पे पड़ रहा है, पानी के ऊपर, जिसके चलते जो वेव्स हैं वो और ज्यादा हाई होती जा रही हैं, right. And this may cause tremendous destruction. Obviously बात है, जो नियर बाई कोस्टल एरियाज होंगे, अगर बहुत तूफान आ रहा होगा वहां पे तो क्या होगा बच्चे, वेव्स भी काफी हाई होंगी और पानी जब समुद्र से बहुत ऊंचाई पे उठेगा तो आसपास के जो एरियाज हैं बच्चे वो डूब सकते हैं, है ना, डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, ठीक है। अब अगर एक अर्थक्वेक आ गया या एक वॉल्केनो इरप्ट हो गया, अंडर वाटर लैंडस्लाइड हो गई, तो भी बच्चों बहुत सारा ओशन वाटर जो है आपको ऊपर देखने को मिलता है। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा सर नीचे अर्थक्वेक कैसे आ सकता है, है ना, नीचे अर्थक्वेक कैसे आ सकता है सर? अर्थक्वेक तो ऊपर आता है जब जमीन होती है वहां पे अर्थक्वेक आता है, पानी के अंदर अर्थक्वेक कैसे आ सकता है? एक मजे की बात बताऊं आपको, मजे की बात यह है बच्चे की जो लिथोस्फीयर के बारे में मैंने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि दो तरीके से डिवाइडेड है, एक वो जो कि कॉन्टिनेंटल पे दिखता है और एक वो जो ओशन के नीचे है। तो ओशन के नीचे भी बच्चों फ्लोर है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, ठीक है, यानी लिथोस्फेरिक क्रस्ट है, ठीक है। तो जो आपका लिथोस्फीयर है वो दोनों जगह एक्सपैंड हो रहा है, ऑन लैंड भी हो रहा है, अंडर सी भी हो रहा है, ठीक है। तो प्लेट्स, जिसको आप क्रस्टल प्लेट्स कहते हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं, तो दोनों जगह पे मिलती हैं, ऊपर भी मिलती हैं और आपके नीचे भी मिलती हैं। तो जब उनमें कोलिजन होता है, जब उनमें मूवमेंट्स होते हैं बच्चों, तो अर्थक्वेक आने के चांसेस भी होते हैं। और अगर अंडर वाटर अर्थक्वेक आया है, अंडर सी अर्थक्वेक आया है, तो मान के चलो जो ऊपर वेव्स होंगी वो बहुत धमाके के साथ बाहर आएंगी, ठीक है, और जो आसपास के एरियाज हैं वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, राइट। चलिए, लार्जेस्ट सुनामी जो एवर मेजर की गई है बच्चे 150 मीटर्स हाई है, ठीक है। Can you imagine 150 metre high wave. Average tsunami wave जो होती है ना, एवरेज उसका 15 मीटर का हाइट होता है, एवरेज हाइट 15 मीटर का होता है। आप सोच रहे हो कितने ऊंची होती होगी। लार्जेस्ट रिकॉर्डेड है 150 मीटर की, कैन यू इमेजिन बच्चों, ठीक है। अब ये जो वेव्स हैं इनका स्पीड होता है 700 किलोमीटर पर आवर तक। कैन यू इमेजिन 700 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वेव्स ट्रैवल कर सकती हैं। You can imagine, imagine the kind of destruction, यानी जिस हिसाब से एयरप्लेन मूव कर रहा है ना, उतनी स्पीड के साथ ये वेव्स मूव कर सकती हैं, राइट। एंड अगर हम 2004 की सुनामी की बात करें बच्चे, इन्होंने बहुत ज्यादा डैमेज कॉज किया था, खासकर Indira point, Andaman and Nicobar islands के अंदर बच्चे एक पॉइंट पड़ता है इंदिरा पॉइंट। इसका पीछे कहानी बहुत सिंपल है, ये भारत का भारतीय जो यूनियन है, इंडियन यूनियन जिसको आप कहते हैं, उसका सदर्न मोस्ट पॉइंट था, ठीक है, इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट नाम पड़ा है इंदिरा गांधी की विजिट के बाद, तो इंदिरा गांधी गई थी वहां पे, उसके बाद उस जगह का पॉइंट का नाम जो है वो इंदिरा पॉइंट पड़ा, ठीक है। मतलब जो इंडियन यूनियन है ना, इंडियन यूनियन मतलब इंडिया का जो मेन लैंड है प्लस आइलैंड्स को मिला करके इंडियन यूनियन बनता है, ठीक है। तो इसका जो सदर्न मोस्ट पॉइंट था बेटा वो इंदिरा पॉइंट था। तो 2004 की जो सुनामी आई थी ना, उसमें पूरा पूरा पॉइंट डूब गया था, पूरा डूब गया था बच्चों, सबमर्ज्ड इन वाटर। तो इतनी खतरनाक सुनामी थी, कैन यू इमेजिन, है ना। तो बच्चों ये जो है आप सोच सकते हो कि वेव्स जो हैं देखने में बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन वेव्स कितनी डिस्ट्रक्टिव हो सकती हैं। और वेव्स अगर सुनामी जैसी बड़ी बड़ी वेव्स हो बच्चे, तब तो डिस्ट्रक्शन नेक्स्ट लेवल होता है, नेक्स्ट लेवल डिस्ट्रक्शन, ठीक है। और बहुत जगह बच्चे सुनामी ने वर्ल्ड के अंदर जो है ना कॉज किया है, मतलब बहुत डिस्ट्रक्शन कॉज किया है। खासकर 2004 की सुनामी तो बच्चे कोई नहीं भूल सकता। आज भी आपको यूट्यूब के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे 2004 सुनामी के, इट वाज सो डिस्ट्रक्टिव, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चों टाइड्स की। लेट्स टॉक अबाउट टाइड्स। ये बड़ा मजेदार फिनोमेना है टाइड्स, और ये क्यों होता है बच्चे? ग्रेविटेशनल पुल के चलते, ठीक है। अभी कैसे Science काम करेगा इसको एकदम देखेंगे। Rhythmic rise and fall. Rhythmic rise and fall का मतलब होता है एक सर्टेन पैटर्न में पानी ऊपर उठ रहा है और सर्टेन पैटर्न में पानी नीचे गिर रहा है, ठीक है। Of ocean water twice in a day, two times in a day. एक दिन के अंदर दो बार ऐसा टाइम आएगा जब पानी जो है थोड़ा ऊपर उठेगा थोड़ा नीचे की तरफ जाएगा। एक प्रॉपर पैटर्न में पानी ऊपर उठेगा और नीचे की तरफ गिरेगा। इस पर्टिकुलर फिनोमेना को हम कहते हैं टाइड कहते हैं। कितने times a day? Two times a day, ठीक है। हाई टाइड कब होता है जब बच्चे? जब water covers much of the shore by rising to the highest level. Shore क्या होता है? किनारा, समुद्र का किनारा, ठीक है, शोर। तो क्या होता है बच्चे कि जब पानी हाई टाइड कब होता है? जब पानी बहुत ऊंचा उठता है, काफी ऊपर हाइट तक जाता है और पूरे एरिया को जो किनारा है सी का उसको कवर कर लेता है, ठीक है, तब हम कहते हैं कि हाई टाइड है, ठीक है। तो मतलब वाटर जो है, पानी जो है बच्चे अपने मैक्सिमम लेवल तक पहुंचा हुआ है उस टाइम पे, पानी जो है मैक्सिमम लेवल तक उठा है, जो नियर बाई सराउंडिंग एरियाज है उसको पूरा कवर कर लिया है। तो ऐसा सिचुएशन कहलाता है आपका हाई टाइड एरिया, ठीक है। और जब पानी बहुत कम होता है यानी काफी पीछे की तरफ होता है तो उसको हम कहते हैं लो टाइड, जब वाटर अपने लोएस्ट लेवल पे होता है, ठीक है। अब जो स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल पुल है जो कि सन एक्सर्ट करता है और मून एक्सर्ट करता है पानी पे, दैट कॉज द टाइड्स, ठीक है। तो ये किससे होता है भाई? देखिए ग्रेविटेशन का कॉन्सेप्ट बड़ा मजेदार है। होता क्या है बच्चे कि अगर हम ग्रेविटेशनल का कॉन्सेप्ट पढ़ें, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़े, तो ग्रेविटेशन का लॉ सिंपल सी बात है यही कहता है कि भैया हर एक बॉडी एक दूसरे पे कोई ना कोई ग्रेविटेशनल पुल एक्सर्ट करती है, ठीक है। मतलब फॉर एग्जांपल बहुत सिंपल है, बट होता क्या है कि दोनों बॉडी का जो मासेस हैं, मतलब दोनों बॉडी का जो वेट आप समझ सकते हो, जो मास है बच्चों वो अलग अलग होता है, जिसके चलते इंपैक्ट इतना ज्यादा फील नहीं होता, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें जैसे सन और मून क्या है, एक ग्रेविटेशनल पुल एक्सर्ट करते हैं पानी पे, ग्रेविटेशन मतलब खींचते हैं अपनी तरफ, राइट। तो जो पानी है आपका वो क्या होगा, ऊपर की तरफ उठेगा, राइट। तो ये जो सन एंड मून का ग्रेविटेशनल पुल है बच्चे, इसके चलते आपको टाइड्स देखने को मिलते हैं, राइट। बहुत ही सिंपल है बच्चों। जब कभी फुल मून नाइट होता है ना बच्चे, और जो न्यू मून नाइट होता है, जो sun and moon and earth जब एक ही लाइन में होते हैं, ठीक है, जब न्यू मून नाइट होता है या तो फुल मून नाइट होता है, जब सन मून और अर्थ तीनों एक ही लाइन में होते हैं तब आपको टाइड्स अपने हाईएस्ट में देखने को मिलेंगे, ठीक है। सन मून अर्थ ये तीनों जो है बच्चे एक ही लाइन में जब होते हैं, they fall in one line, तब आपको हाईएस्ट जो है वो टाइड्स देखने को मिलेंगे। तो ऐसे टाइड्स को हम कहते हैं स्प्रिंग टाइड्स। क्या बोलते हैं बच्चों, ऐसे टाइड को हम कहते हैं स्प्रिंग टाइड्स, ठीक। कब होता है ये कि जब फुल मून नाइट्स होती हैं या फिर न्यू मून नाइट्स होती हैं, फुल मून हो या फिर न्यू मून हो, तो उस टाइम पे क्या होगा कि सन मून और अर्थ बिल्कुल एक सीधा एक सिंपल लाइन में होते हैं। उस टाइम पे जो टाइड्स हैं बच्चों वो सबसे हाईएस्ट होते हैं, यानी उस पानी के ऊपर जो ग्रेविटेशनल पुल लग रहा है वो काफी मैक्सिमम लग रहा है। तो उस टाइम पे क्या होगा, पानी अच्छी खासी हाइट तक उठेगा। ऐसे केसेस को हम कहते हैं स्प्रिंग टाइड्स। क्या बोलते हैं बच्चा लोग, हम कहते हैं स्प्रिंग टाइड्स। देखिए बहुत सिंपल है, राइट। सन मून अर्थ ये तीनों एक ही एक ही लाइन में है, सन मून अर्थ, या फिर ऐसे लिख लीजिए सन अर्थ मून। जब ये तीनों एक ही लाइन में होते हैं तो ग्रेविटेशनल पुल जो होता है वो काफी ज्यादा होता है, जिसके चलते पानी जो है अच्छे खासे लेवल्स तक राइज करता है। तो ऐसे केसेस को हम कहते हैं स्प्रिंग टाइड्स, ठीक है। नीप टाइड्स कब होते हैं बच्चे, जब मून फर्स्ट हो, ठीक है, बस मून का फर्स्ट और लास्ट क्वार्टर है, ठीक है। तो क्या होता है, जो ओशन वाटर है वो थोड़ा सा डायगनली ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट होता है। डायगनली ऑपोजिट, डायगनल्स कैसे होते हैं, ऐसे होते हैं बच्चे, है ना। तो क्या होता है, जब मून अपने फर्स्ट क्वार्टर में होता है, फर्स्ट क्वार्टर में होने वाला है या फिर लास्ट क्वार्टर में होने वाला है, तो जो पानी है, जो आपका पानी है बच्चे, थोड़ा सा डायगनली ऑपोजिट यहाँ पे मूव करता है, right, due to gravitational pull of sun and moon. Simple, gravitational pull किसका लग रहा है यहाँ पे, सन का और मून का। तो ऐसे जो टाइप्स होते हैं बच्चे वो काफी लो टाइड्स होते हैं और उसको हम कहते हैं नीप टाइड्स। तो आप देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये डायगनली पानी थोड़ा सा मूव कर रहा है। आप सन और मून का डायरेक्शन देखिए बच्चे, यहाँ पे सन यहाँ पे प्लेस है, अर्थ यहाँ पे, हमारा मून यहाँ पे, ठीक है। तो मून का कौन सा क्वार्टर है, फर्स्ट क्वार्टर है उसका फेस का या फिर लास्ट क्वार्टर है। तो ऐसे केसेस में क्या हो रहा है, जो ओशन का पानी है वो थोड़ा सा डायगोनल डायरेक्शन में मूव कर रहा है, डायगोनली ऑपोजिट मूव कर रहा है, राइट बच्चा लोग, ठीक है, because of the gravitational pull of sun and moon, जिसके चलते जो पानी है उसका लेवल जो है थोड़ा सा कम है, है ना। जो पानी का लेवल ज्यादा होना चाहिए वो पानी का लेवल कम है। तो ये जो कम लेवल वाला हिसाब किताब है भाई वो अपना लो टाइड्स है, यानी जिसको आप नीप टाइड्स भी कहते हैं, ठीक है। तो जब हाई टाइड होगा तो बच्चे जो किनारा है उस पर पूरा पानी पानी आपको देखने को मिलेगा सी शोर पे, ठीक है, सी के किनारे पे पूरा पानी कवर्ड है आपको देखने को मिलेगा। पर जब नीप टाइड्स होंगे, लो टाइड्स होंगे, तो वो पानी जो है काफी पीछे की तरफ होगा, यानी पूरा उस एरिया को कवर नहीं कर रहा होगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको अच्छे से याद रखनी है, ठीक है बच्चा लोग। चलिए अब थोड़ा टाइड से आगे निकल के थोड़ा ओशन करंट्स की बात करते हैं। तो भाई ओशन करंट्स क्या है? They are the stream of water that flows constantly on the ocean surface particular direction में। जब आप ओशन करंट्स की बात करते हैं तो ओशन करंट्स एक सर्टेन डायरेक्शन में बच्चे फ्लो कर रहे होते हैं। करंट की अब बात करें, स्ट्रीम मतलब स्ट्रीम मतलब एक पूरा प्रॉपर पानी फ्लो कर रहा है एक सर्टेन डायरेक्शन के अंदर, that is basically और ओशन करंट्स। ये वार्म होते हैं और कोल्ड होते हैं। वार्म ओशन मतलब पानी का टेम्परेचर थोड़ा गर्म रहेगा, और ओशन कोल्ड करंट्स का बच्चे मतलब है बहुत सिंपल कि पानी का टेम्परेचर थोड़ा सा कूल रहने वाला है, ठंडा रहने वाला है, राइट। सो जो ओशन करंट्स हैं दे कैन बी वार्म और कोल्ड। जो वार्म ओशन करंट्स है बच्चों इक्वेटर के अराउंड ओरिजिनेट करते हैं एंड पोल्स की तरफ बढ़ते हैं। उसका रीजन है, देखिए वार्म क्यों है, उसका बहुत सिंपल सा रीजन है। अगर आप बात करो इक्वेटर की तो इक्वेटर पे जो सन की रेज है वो सबसे ज्यादा पड़ रही है, सबसे ज्यादा रिसीव हो रही है। तो बच्चे इक्वेटर के आसपास जो हमारी वाटर बॉडीज होंगी वो क्या होंगी, जनरली थोड़ी गर्म होने वाली हैं, ऑब्वियसली बात है वार्म होने वाली हैं। और हमेशा सिंपल सी बात है, जो चीज वार्म होती है वो थोड़ी सी आगे की तरफ बढ़नी स्टार्ट होती है। तो भाई ये हमारे जो करंट से मूव करते हैं इक्वेटर से टुवर्ड्स द पोल्स, और जो कोल्ड करंट्स है बच्चे ये पोल से मूव करते हैं, ठीक है, टुवर्ड्स द ट्रॉपिकल एरियाज, यानी towards the tropical regions. Tropical areas कहां पड़ते हैं बच्चों? मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम बना के दिखाता हूं यहाँ पे, बहुत ही इजी तरीके से आप समझ जाओगे। थोड़ा येलो शेलो कलर ले लेते हैं ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो, ठीक है। चलिए, अगर ऐसे आप अर्थ बना रहे हो ना बच्चे, तो ये अपना इक्वेटर रीजन है जीरो डिग्री, ठीक है। यहां से लेकर के twenty three and half degree तक, चाहे नॉर्थ में जाइए और चाहे आप साउथ में जाइए, ठीक है, चाहे आप नॉर्थ में जाओ चाहे आप साउथ में जाओ, तो बेटा ये जो रीजन है ना आपका, ये बेसिकली आपके ट्रॉपिकल रीजन कहलाता है, ठीक है। कंपैरेटिवली थोड़ा गर्म रीजन होता है, थोड़ा वार्म रीजन होता है, ठीक है। तो भाई दो फिनोमेना यहाँ पे काम करेंगे। ऐसे वाटर बॉडीज जो इक्वेटर के पास है, यानी जो वाटर करंट्स इक्वेटर के पास है वो क्या होंगे, गर्म होंगे, वार्म होंगे, और ये ऊपर की तरफ बढ़ना शुरू करेंगे, यानी पोल्स की तरफ, ठीक है। और ऐसी पोलर वाटर बॉडीज जो है बच्चे, वहां से जो ठंडा पानी है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ आना शुरू करेगा नियर द ट्रॉपिकल एरियाज, ठीक है। तो इस तरीके से साइकिल चलता रहता है आपका। जो वार्म करंट्स हैं बच्चे, they bring about warm temperature over land surface. बहुत सिंपल सी बात है, जो गर्म पानी है बच्चे उसके ऊपर की हवा भी गर्म होगी, तो जो सराउंडिंग टेम्परेचर है, सराउंडिंग लैंड एरिया का टेम्परेचर है, वो क्या होगा, ऑटोमेटिकली बच्चे इंक्रीज होगा, ठीक है। और कहीं पे भी जहां वार्म और कोल्ड करंट्स मिलते हैं बच्चों, तो आप देख सकते हैं कि वहां पे बहुत सारा धुआं उठेगा, बहुत सारा फॉग उठेगा। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं। जो ठंड के टाइम में आप पूरा गर्म पानी से नहीं नहा सकते है ना, तो आप क्या करते हो, गर्म पानी को ठंडे पानी में मिलाते हो ताकि पानी का टेम्परेचर नॉर्मल हो थोड़ा और आप नहा सको। तो जब आप गर्म पानी को ठंडे पानी में मिलाते हो तो बहुत सारा धुआं उठता है, उठता है ना, बहुत नॉर्मल है। तो बच्चे ऐसे ही कुछ होता है उन ओशन एरियाज में जहां पे वार्म और कोल्ड करंट्स मिलते हैं आकर के, राइट। और ऐसा माना जाता है कि बच्चे यहाँ पे फिशेस बहुत अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल होती हैं, they are one of the best fishing grounds in the world. जहां पे वार्म करंट और कोल्ड करंट आके मिल रहा हो तो सबसे अच्छे फिशिंग ग्राउंड्स माने जाते हैं, यानी मछली मारने की बहुत बढ़िया जगह है वो, ठीक है।
अगर हम बात करें जापान के अराउंड के जो सीज हैं बच्चे, या ईस्टर्न कोस्ट नॉर्थ अमेरिका का जो है, इसके आसपास के जो एरियाज हैं बच्चों, इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। जहां पे वार्म और कोल्ड करंट मिक्स करेगा बच्चों, वो एरिया काफी फॉगी होगा, वहां अपनी यहाँ पे शिप्स वगैरह चलाना बड़ा मुश्किल होता है। बरमूडा ट्रायंगल के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा, है ना। तो बरमूडा ट्रायंगल में साइंटिस्ट ये भी कहते हैं कि वो एक ऐसा एरिया है, मतलब शिप्स कहते हैं ना खो जाती है वहां पे, क्योंकि शिप्स को दिखाई नहीं देता, बहुत फॉग हो जाता है, बहुत मिस्टी हो जाता है। तो बच्चे वो एक ऐसा एरिया भी है जहां पे वार्म और कोल्ड करंट्स भी मिलते हैं बच्चों, है ना, जिसके चलते बहुत सारी फॉगी कंडीशन हो जाती है। तो वहां पे शिप चलाना काफी ज्यादा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, राइट। तो एक बड़ा मजेदार चीज है, अगर इसको आपको करके देखना हो तो कभी देखना अंडर एक्सपर्ट सुपरविजन, कि मतलब कभी-कभी विंटर्स में आप जब ठंडे पानी में गर्म पानी मिलाते हो, एक बहुत बेसिक सा एक्सपेरिमेंट है यार, ठीक है, तो वहां पे आपको थोड़ा सा धुआं धुआं निकलता दिखता होगा, राइट। तो ऐसे ही होता है सीज एंड ओशंस में भी, जब वार्म करंट है ना कोल्ड करंट से मिलता है जाकर के बच्चों, तो क्या होता है उस एरिया में बहुत सारा फॉग दिखने को मिलता है, बहुत डार्क हो जाता है वो एरिया, राइट। तो यहाँ पे जो है बच्चों शिप विप चलाना काफी मुश्किल है। तो ये देख सकते हैं आप अलग अलग बच्चे ओशन करंट्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इक्वेटोरियल करंट है यहाँ पे, साउथ इक्वेटोरियल करंट है बच्चों, राइट। तो अलग अलग तरीके के आपको ओशन करंट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे इस पूरे पूरे मैप के अंदर। नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, ड्रिफ्ट है, लैब्राडोर करंट है, राइट, तो साउथ इक्वेटोरियल करंट है। तो बच्चे अलग अलग रीजन्स में जिस प्रकार का वाटर फ्लो कर रहा है, जिस टेम्परेचर के साथ, उसके बेसिस पे हमने भाई यहाँ पे अलग अलग करंट्स को नाम दिया हुआ है। सारे हालांकि लर्न करने की आपको जरूरत नहीं है इतना ज्यादा, ठीक है, तो इतना परेशान मत हो। देखिए बहुत सिंपल होता है, जिस रीजन में कोई पानी का जो स्ट्रीम फ्लो कर रहा होता है उसी हिसाब से वहां का हम नाम दे देते हैं, ठीक है। अब इक्वेटर के आसपास जितना भी करंट फ्लो कर रहा होगा वो इक्वेटोरियल के नाम से होगा, ठीक है। अब जिस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा होगा उस डायरेक्शन को हम आगे रख देते हैं, ठीक है। और जिस ओशन के अंदर फ्लो कर रहा होगा उस ओशन से भी हम नाम ले लेते हैं। मान लीजिए पैसिफिक ओशन में फ्लो कर रहा है, है ना, तो हमने उसके नाम से ले लिया थोड़ा बहुत। तो इस तरीके से बच्चों हम करंट के अलग अलग नाम्स को यहाँ पे डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है। Warm current and cold current, जो रेड दिख रहा है बच्चों वो आपको वार्म करंट्स हैं, जो ब्लू में दिख रहे हैं वो आपके कोल्ड करंट्स हैं। यानी जितने रेड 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 ये सारे दिख रहे हैं बेटा, ये सारे के सारे वार्म करंट्स हैं। और जो आपको ब्लू में दिख रहे हैं यहाँ पे ब्लू कलर में, सारे के सारे आपके कोल्ड करंट्स हैं जो अलग अलग रीजन्स में यहाँ पे फ्लो कर रहे हैं, राइट। और ये करंट्स जो हैं बच्चे किसी भी एरिया के वेदर फिनोमेना को, टेम्परेचर को काफी इन्फ्लुएंस करते हैं, राइट। अगर गर्म पानी के करंट्स बह रहे हैं आपके एरिया से तो यानी कि आसपास का जो टेम्परेचर है वो कंपैरेटिवली वार्मर हो जाएगा, राइट। वही अगर कोल्ड करंट्स ब्लो कर रहे हैं तो बच्चे कंपैरेटिवली जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कूल होगा। इसका सिंपल सा तरीका इसलिए क्यों फैक्टर है इसके पीछे, क्या फैक्टर है बच्चों, कि देखिए जो पानी होता है उसके ऊपर हवा भी होती है, तो गर्म पानी है बच्चे उसके ऊपर की हवा भी गर्म ही है ना, तो आसपास के एरियाज को क्या करेगी, हीट अप करेगी। और अगर ठंडा है तो वहां की जो हवा चल रही है वो कंपैरेटिवली कूल एयर है, ठंडी आनी है, ठीक है। तो भाई ठंडी हवा क्या करेगी, आसपास के एरियाज को टेम्परेचर को थोड़ा कंट्रोल में रखेगी, थोड़ा डाउन करेगी, है ना बच्चा लोग। चलो, और तुमको पता है क्या कि इसराइल के अंदर जो डेड सी है बच्चे, उसका सैलिनिटी कितना ज्यादा है, 340 ग्राम्स पर लीटर ऑफ वाटर, मतलब 340 ग्राम नमक मिलेगा आपको एक लीटर वाटर में, ठीक है, यानी आप डूब नहीं सकते कभी, आप फ्लोट करते रहोगे बिकॉज हाईली डेंस है। इंक्रीज सॉल्ट कंटेंट इतना डेंस बना देता है बच्चों कि आप डेड सी में जो है ना फ्लोट करते रहोगे, आप डूब नहीं सकते। हे, तो एक बड़ा मजेदार फैक्ट है कि डेड सी जो इसराइल है, इसराइल के अंदर जो डेड सी है that is so saline that you are not going to, you can easily float on this, आप आराम से इसमें फ्लोट कर सकते हो। तो लोग जाते हैं इसके मजे लेने भी, है ना। चलिए, तो कहानी चलते चलते यार पानी की कहानी बड़ी तेज तेज भाग रही है आगे, है ना। तो हम लोग कहाँ पे आ गए यार, बात करते करते हम सुनामी पे आ गए। पता ही नहीं चलता है तुम लोग से बात करते करते समय कब निकल जाता है, टाइम कब निकल जाता है ना। चलो, एक सुनामी का केस स्टडी दिया हुआ है, खतरनाक, द अर्थ का खतरनाक वाक्य जिसको आप कहते हैं, आपके एनसीईआरटी का ही है यार ये, एनसीईआरटी का ही, एनसीईआरटी बुक का ही है ये, ठीक है। तो बड़े मजेदार बातें करते हैं, चलिए देखते हैं सुनामी क्या है। सुनामी और द हार्बर वेव 2004 सुनामी का डिस्क्रिप्शन है यहाँ पे, ठीक है। इसने इंडियन ओशन को करीब, अ, चौ-, 26 दिसंबर 2004 को हिट किया, है ना। सुनामी जापानीज टर्म है हाई वेव्स के लिए, बहुत ऊंची ऊंची वेव्स के लिए, ठीक है। तो क्या होता है बच्चों, wave was the result of earthquake that had the epicentre close to western boundary of Sumatra, Java, Sumatra, Indonesia, South East Asia आप कह लीजिए। तो साम-, सुमात्रा के आसपास जो था इस अंडर वाटर अर्थक्वेक का एपिसेंटर था। हमने पढ़ा भी था एपिसेंटर वाला पॉइंट, यानी वो रीजन जहां पे बेसिकली बच्चों अर्थक्वेक बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है, बहुत मजबूत होता है, ठीक है। अगर रिक्टर स्केल पे नापें तो इसका मैग्नीट्यूड 9 था। कैन यू इमेजिन बच्चों, 9 रिक्टर स्केल पे अर्थक्वेक कितना डिस्ट्रक्टिव होगा, कितना खतरनाक होगा भाई, ठीक है। तो as the Indian plate went under the Burma plate, there was a sudden movement of sea floor causing the earthquake. अब इसको मैं समझाता हूं, बहुत सारे बच्चों को समझ में आ रहा होगा सर इंडिया वालों ने अपनी प्लेट बर्मा वालों के फेंक के मार दी थी। नहीं भाई, ऐसा नहीं। प्लेट का मतलब यहाँ टेक्टोनिक प्लेट है, ठीक है। देखिए क्या होता है बच्चों, मैं एक छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूं। जब दो प्लेट्स आपस में कोलाइड करती हैं, है ना, जब दो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराती हैं, यानी मान लीजिए रॉक के बहुत बड़े टुकड़े हैं, बहुत ज्यादा बड़े टुकड़े हैं, ये आपस में लट, ये आपस में टकरा रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे केसेस में क्या होता है बच्चे, जो डेंस यानी कि जो थोड़ी हेवी प्लेट होती है वो नीचे की तरफ शिफ्ट कर जाती है, और जो थोड़ी लाइटर प्लेट होती है वो थोड़ी सी ऊपर की तरफ उठती है, ठीक है। तो बेसिकली हुआ क्या, जब इंडियन पार्ट का जो टेक्टोनिक प्लेट था, जब बर्मा वाली टेक्टोनिक प्लेट के नीचे खिसका, है ना, नीचे की तरफ सप्रेस डाउन हुआ, तो इससे क्या हुआ, एक सडन मूवमेंट क्रिएट हुआ, बहुत तेजी से एक मूवमेंट क्रिएट हुआ, that ultimately resulted in the earthquake, ठीक। अब क्या होता है, जो ओशन फ्लोर था बच्चे, वो अपने ओरिजिनल प्लेस से 10 से 20 मीटर डिस्प्लेस हो गया। क्यों इमेजिन, मतलब दो चीज बहुत तेज से आके टकराई, एक थोड़ा नीचे की तरफ चली गई, एक थोड़ा सा ऊपर उठ गई। तो जो एक्चुअल पोजीशन था हमारे ओशन फ्लोर का वो 10 से 20 मीटर अलग हट गया, खिसक गया भाई अपनी जगह से, राइट। एंड थोड़ा सा डाउनवर्ड के डायरेक्शन में ऐसा टिल्ट हो गया, ऐसा झुक सा गया। अब क्या होगा बच्चों, a huge mass of ocean water flowed to fill in the gap that was being created by displacement, right? And this marked the very simple. तो क्या हुआ बच्चों, बहुत सिंपल है कि अब ऐसा समझ लो।
यहां पे जमीन है, ऐसा समझ लो एक जमीन है, अब जमीन टूट गई और इसके आसपास पानी है, इसके आसपास पूरा पानी है, ये जमीन है, ये टूट गई, ऐसा टूट के ऐसे घुस गई और इसके आसपास पानी है। अब अगर बहुत बड़ा गड्ढा होगा तो क्या होगा बच्चों, उस गड्ढे को भरने के लिए पानी इधर उधर से आएगा। बहुत नॉर्मल सा लॉजिक है। ये एक जमीन थी, ठीक है, और इस जमीन थी बच्चों, जमीन में क्या हुआ कि जमीन जो थी ये टूट गई। अब ये टूट के जब नीचे की तरफ घुसी तो क्या हुआ, जो आसपास का पानी था, जो सराउंडिंग पानी था, वो इसमें आके घुस गया, बहुत तेजी से घुसना स्टार्ट हो गया, राइट। बहुत ही सिंपल है बच्चों। अब एज ए रिजल्ट क्या होता है, this mark the withdrawal of water mass from coast lines in the south and south east Asia, ठीक। फाइनली क्या होता है बच्चों, जब ये टकराए, जब ये आपस में टकराए, है ना, बहुत सिंपल सी बात है, when they collided, ये दोनों प्लेट्स की मैं बात कर रहा हूं, और उसके चलते क्या हुआ कि भाई हमारी इंडियन प्लेट थोड़ा नीचे की तरफ दबी, बर्मा वाली थोड़ी सी ऐसे ऊपर उठी, तो बीच में गैप क्रिएट हो गया, गड्ढा क्रिएट हो गया। तो आसपास का जितने भी वाटर बॉडीज, जो पानी था बच्चे, इस गड्ढे को भरने के लिए फटाफट से आना शुरू हो गया, भरना शुरू हो गया उसमें, ठीक। बहुत ही सिंपल, राइट बच्चों। चलिए, तो इसके चक्कर में क्या हुआ भाई, जो वेव्स थी वो एकदम सडन रश के टाइम पे क्रिएट हुई। जब पानी एकदम से सब जगह से आने स्टार्ट हो जाएगा, उस गड्ढे को भरने के लिए क्या होगा, एकदम से वाटर फोर्स क्रिएट हो रहा है। तो आप सोच सकते हो जो वेव्स थी बच्चे, उनकी स्पीड कितनी रही होगी, 800 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, मतलब एक, एक खतरनाक मतलब कमर्शियल एयरक्राफ्ट के मुकाबले, right. And completely washed away some of the islands in the Indian Ocean. अब जो इंदिरा पॉइंट था अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का, जो कि भारत का सदर्न मोस्ट पॉइंट था इंडियन यूनियन का, वो कंप्लीटली डूब गया। जब पानी सब जगह से भाग रहा है उस गड्ढे को भरने के लिए, बहुत, और गड्ढा भी बड़ा गड्ढा है भाई, मान के चलो बहुत बड़ा है, पानी क्या हो रहा है, सब जगह से भाग रहा है, तो क्या होगा भाई, जितना आता जाएगा इसके बीच में सारा का सारा ये डुबाता चला जाएगा, ठीक है। वही हो रहा है भाई सामा हमारे कोस्टल एरियाज के साथ, ठीक है। तो as the wave move from earthquake epicentre from Sumatra towards Andaman Islands and Sri Lanka, the wave length decreased with decreasing depth of water, ठीक। अब क्या हुआ बच्चे, बहुत सिंपल सी बात है कि जब सुमात्रा, जहां पे मेजर अर्थक्वेक अकर किया था इंडोनेशिया के पास, वहां से जब वेव्स बाहर की तरफ मूव करना स्टार्ट हुई, ठीक है, और कहां कहां कवर कर रही है अभी, अंडमान आइलैंड्स और श्रीलंका को कवर करते करते गई, तो इसकी जो लेंथ थी बच्चों वो थोड़ी सी डिक्रीज हुई, ठीक है, साथ ही साथ इसकी स्पीड में भी जो था थोड़ा सा कमी आया, राइट। एंड जो 700 से 900 किलोमीटर पर आवर की स्पीड थी वो रिड्यूस होके 70 किलोमीटर पर आवर हो गई, ठीक। और जो हम अगर हम बात करें बच्चों की सुनामी वेव्स की, तो जो सुनामी वेव्स हैं बच्चे वो करीब 3 किलोमीटर के डेप्थ तक ये ट्रैवल कर रही थी अच्छे खासी। तो सोचो अच्छा हुआ अगर 900 किलोमीटर के स्पीड से आता तो क्या हाल होता, है ना। जब सुमात्रा से मूव करना स्टार्ट किया इसने अंडमान की तरफ, श्रीलंका की तरफ, तो इसकी लेंथ भी डिक्रीज हुई, स्पीड भी थोड़ी सी डिक्रीज हुई, ठीक है। यानी जो 700 किलोमीटर की स्पीड थी वो सीधा 70 किलोमीटर पे आ गई, यानी ड्रास्टिक चेंज। आप मान सकते हो बच्चों की इसने जो है करीब 10,000 से ज्यादा लोगों को मार दिया था।
The worst affected were the coastal areas of Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Kerala, Puducherry और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। यानी भारत के जो सदर्न स्टेट्स हैं वो वर्स्ट अफेक्टेड स्टेट्स हैं। आप खुद सोचो, आप जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया बच्चे बहुत पास में आता है, बहुत ज्यादा दूर तो है नहीं। सुमात्रा से कोई चीज स्टार्ट हुई है इतनी बड़े लेवल पे, अंडमान तक आ चुकी है, तो भाई बाकी जो हमारे सदर्न कोस्ट है वहां तक आने में क्या देर लगेगी? ऑब्वियसली बातें नहीं लगेगी। अच्छी बात यह है कि इसकी स्पीड रिड्यूस हो गई थी, अगर स्पीड उतनी ही रहती तब तो आप डिस्ट्रक्शन इमेजिन भी नहीं कर सकते थे, right. While the earthquake cannot be predicted in advance, it is possible to give a 3-hour notice. Very simple बच्चों, अर्ली वार्निंग दी जा सकती है, लेकिन अर्थक्वेक बच्चे प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, ये बिल्कुल फैक्ट बात है, ठीक। Tsunamis are very rare in Indian Ocean, ठीक है, as compare to the Pacific Ocean. तो एक अच्छी बात है, हालांकि अगर कोई पास के ओशन से ट्रिगर ना हो सुनामी तो आपको इंडियन ओशन में थोड़ी कम देखने को मिलती है कंपेयर टू पैसिफिक ओशन के अंदर, राइट, जिसको आप पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी उस एरिया को बोलते हैं। जावा, सुमात्रा, जापान, इंडोनेशिया एक ऐसी जगह पे बैठे हैं जहां पे बहुत सारे एक्टिव वोल्केनोज हैं और सेस्मिक एक्टिविटी यानी अर्थ के अंदर जो टेक्टोनिक प्लेट का भिड़ंत है ना बच्चे, ये बहुत ज्यादा होता है इधर, ठीक है। तो कभी भी अर्थक्वेक आ सकता है, कभी भी सुनामी आ जाती है, तो बहुत ज्यादा डेंजरस एरियाज हैं, बहुत ही ज्यादा कैलामिटी प्रोन एरियाज हैं, राइट। थैंकफुली इंडियन ओशन वाला जो पोर्शन है वो थोड़ा सा ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हो डिस्ट्रक्शन, ये हालात हुए थे भाई, इतने बुरे हालात हुए थे। सुनामी जो भाई south and south east Asian countries में आई थी 2004 के अंदर बच्चों, is the most devastating tsunami, सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्टिव सुनामी है जो पिछले 100 सालों में देखी गई है, ठीक है। बहुत बड़ा डैमेज हुआ था भाई, बहुत बड़ा डैमेज था। पहली बात तो हम प्रिपेयर्ड नहीं थे, प्रॉपर मॉनिटरिंग नहीं की गई थी, अर्ली वार्निंग सिस्टम्स इतने बढ़िया नहीं थे कि अर्ली वार्निंग दी जा सके, लोगों को अवेयर किया जा सके, है ना। बहुत ही सिंपल है बच्चे, अगर आप, आप मान के चलो कि अगर पहली बार आपको ये जानना है कि सुनामी कैसे बन रही है, अगर आपको ये पता करना है कि जो भाई सुनामी आने वाली है कि कैसे आएगी, तो उसका एक बड़ा बढ़िया मार्क है। होगा क्या, जो कोस्टल रीजन है, जो कोस्टल एरियाज है, उससे फटाफट से पानी कम होना शुरू हो जाएगा। पानी कम होना शुरू हो जाए तो मान लो कि भाई अर्थक्वेक आ चुका है नीचे, एक बढ़िया गड्ढा क्रिएट हो चुका है, उसको भरने के लिए पानी सब जगह से भाग करके वहां पे जा रहा है। अब दोबारा जब वो बाहर आएगा ना बेटा, तो इतनी स्पीड से आएगा कि आपको भागने का चांस भी नहीं मिलेगा, right. From the coastal region followed by destructive wave. जब ये हैपेंड होगा कोस्ट में, instead of people going to high ground they started assembling at the coast to view the miracle. समझ सकते हो तो भाई कैसे हुआ था ये सारा कुछ। तो पहली बात तो आप याद कर लो कि सुनामी का प्रॉपर्टी भी है, बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि लोगों को लगता है कि यार पानी पीछे चला गया और पानी नहीं आ रहा, ऐसा नहीं होता है। सुनामी की खासियत यही है कि आपको देखने को मिलेगा कि पानी एकदम से पीछे चला गया कोस्टल एरिया से, लेकिन जब वो दोबारा आएगा ना बच्चे, तो एक बहुत हाई वेव के फॉर्म में आएगा। होता बहुत सिंपल सी बात है, वो जो गैप क्रिएट होता है ना उसको फिल करने के लिए वाटर जा रहा होता है, लेकिन जब वाटर जब और जब वो पहुंचता है तो प्रेशर कंडीशंस इतने जबरदस्त होते हैं भाई, जब दोबारा वो बाउंस बैक करता है ना तो इतने लेवल से आता है कि आप बच ही नहीं सकते। और जब ये हुआ था 2004 में, लोगों को लगा वाओ क्या बात है, बड़ा मजा आ रहा है देख करके।
लोग जो है ना वापस भागने के बजाय, मतलब ऊपर अच्छे हायर एरियाज में जाने के बजाय खड़े होकर देख रहे थे कि चल क्या रहा है, है ना। जैसे जेसीबी खुदाई देखते हैं ना लोग, ऐसे वहाँ खड़े होकर देख रहे थे, वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। जब पानी आया ना भाई, धोती उठा के भागने का टाइम भी नहीं मिला, इतनी बुरी हालात हुई थी, ठीक है। So that is basically what is tsunami. तो सुनामी कभी भी ध्यान रखना कि अगर आप कोस्टल एरियाज में हो, आपको ऐसा एक्सपीरियंस करने को मिल रहा हो फिनोमेना, आप देखो कि सडनली जो शोर एरिया है वहां से वाटर लेवल बहुत ज्यादा कम होता चला जा रहा है, तो बेटा पहला काम करना, धोती उठाओ, भागो सीधे ऊपर ग्राउंड, हायर ग्राउंड्स की तरफ, वहां पे रुक करके देखना नहीं कि चल क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है, नहीं तो भाई हालात कुछ ऐसे हो सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों हालांकि अर्थक्वेक्स प्रेडिक्टेबल नहीं होते, लेकिन फिर भी दिस वन वाज, जिसको मतलब थोड़ा सा हम शायद डेंजर्स को कम कर सकते थे अगर हम थोड़ा ज्यादा अवेयर होते, ठीक है। तो इसी के साथ बच्चों आज एक लास्ट, एक आखिरी सवाल करूंगा बस आपसे। सवाल मेरा यही है कि which point of India got submerged in 2004 tsunami. Bharat का कौन सा ऐसा जगह था, कौन सा ऐसा पॉइंट था बच्चों जो कि 2004 की सुनामी में कंप्लीटली डूब गया था? आपको इस सवाल का आंसर देना है बस, that's your question for the day. And मैं मिलता हूं आपसे एक और जबरदस्त चैप्टर के साथ। बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर रूलर्स एंड बिल्डिंग्स वाला टॉपिक ले आओ, तो फॉर श्योर बच्चे वो लेकर के आऊंगा मैं आपके लिए। आज के हमारी पानी की कहानी को यही करते हैं समाप्त, क्योंकि पानी पानी मैं हो चुका हूं, यानी सुनामी की बहुत सारी लहरें मेरे ऊपर से जा चुकी है और बहुत सारी बातें हम कर चुके हैं ना बच्चा लोग। चलिए, तो आपके साथ बात करते करते टाइम बहुत जल्दी बीतता है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं जाता हूं तभी तो आपके लिए प्यारी प्यारी चीजें लेकर के आता हूं, है कि नहीं भाई लोग। चलिए, तो इसी प्रॉमिस के साथ मिलता हूं आपसे अगली कहानी में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, मुझे जाना है बहुत सारा पानी पीने। तो आप पानी पियो, सावधान रहो, सतर्क रहो, मस्त रहो, चुस्त रहो, दुरुस्त रहो, and stay tuned with amazing platform that is PW, and खासकर हमारे प्यारे प्यारे channel PW Little Champs. Bye bye बच्चों, take care, have an amazing day, hours and seconds and minutes ahead. Bye bye, take care, bye.